यह प्रकतिका बहुमूल उपहार है अगर आप इस घास पर नंगे पर चलते हैं दोस्तों इसके चलने से ही आपके बलड पेसर की समस्या में आराम मिल जाएगा अगर आपकी आँखों में चसमा लगा हुआ है दोस्तों तो वो चसमा भी हड जाएगा तो दोस्तो आज किस वीडियो में आपको दूब, दुरवा, अमरता या पीली दूब के नाम से प्रसिद इस उसदी के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तो यह उसदी अधिक तर हर जगा पर बड़ी असानिस मिल जाती है, हर मौसम में दोस्तो मिलती है अगर इस दूब का सही तरीके से इस्तमाल किया जा तो बहुत सारी समस्याओं से बचा जा सकता है दोस्तो जो दूब होती है, दूब में प्रोटीन, कैल्सियम, फासफोरास, अनेक बहुमूल पूसक तक तो पाया जाते हैं दोस्तो अगर आपको पथरी की समस्या होती तो पथरी की समस्या को ठीक करने के लिए दूब बहुत ही बढ़िया होती है दूब को ती से मिल पानी में पीस करके उसमें थोड़ी मात्रा में मिसरी मिला करके सुबा साम दोस्तो कुछ दिन तक सेवन करने से पथरी टूट टूट कर निकल जाती है दोस्तो जो इसका स्वाद होता है यह हलका कड़वा होता है और हलकी मीठी भी होती है दोस्तो दूब, कफ, पित को कम करने वाले यह सदी होती है दोस्तो अगर आपको उल्टी की समस्या होती है तो पांच मेल दूद के रस को पीने से दोस्तो आपकी उल्टी की समस्या ठीक हो जाएगी दोस्तो अगर आपको पेशाब करते समय खून आता है या पेशाब आपका रुक रुक करके होता है तो ऐसे इस्थिति पर दूब को मिसरी के साथ पीस करके दोस्तो पीने से ही पेशाब में खून का आना या पेशाब में दर्द का होना दोस्तो ये समस्याएं ठीक हो जाती हैं दोस्तो जो दूब होता है ये सिर्फ इंसानों के लिए फायदेबंद नहीं होता है यह जानवरों के लिए भी सबसे फायदेबंद होता है और जानवरों का सबसे प्रीचारा होता है दोस्तो जो जानवर दूज दे रहे हैं यानि जिनका हाल फिलाल में बच्चा हुआ है उनको दोस्तो यह घास को खिलाने से दूद बढ़ जाता है यदि दूद बढ़ाने की बात की जाए तो इससे अच्छी कोई आउसदी नहीं है दोस्तो गर आपको मलेरिया वाला बुखार आता है यानि ठंड के साथ आपको बुखार आता है दूब के रस में अतीस के चूड को मिला करके दोस्तो चाठने से मलेरिया रोग में विसेश लाब होता है दोस्तो दूब के रस को एक से दोबुन नाक में डालने से ही नाक से बहने वाला जो खून दोस्तो वो बंद हो जाता है अगर आपको पेशाब करते से में जलन की समस्या होती है पेशाब आपका रुक रुक करके होता है तो ऐसे स्थिति में एक से दो गराम दूब को दूध के साथ पीस करके छान ले फिर उसको दोस्तो पीने से ही मूत्र मारगी सही प्रकार के समस्या दोस्तो पूर रूप से ठी हो जाती हैं दोस्तों ये थे दूब दुर्वा या पिर अम्रता के बहुत ही गजब के आरवेदिक फादे आसा करता हूं ये जानकारिया आपको अच्छी लगी होंगी